हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। ITBP CONSTABLE DRIVER vacancy को बहुत समय लंबा हो गया है। अभी ट्रायल टेस्ट जो ड्राइविंग टेस्ट हो रहा था उसमें एक विसंगति हुई। कुछ कैंडिडेट्स को ऐसा लगा कि हमारे साथ इनजस्टिस हुआ है कि फॉर्म फिल किया था उस समय ट्रांसपोर्ट लाइसेंस, कमर्शियल लाइसेंस के बारे में कोई बात नहीं की गई थी, लेकिन हमें बिना ट्रायल टेस्ट किए हुए, ड्राइविंग टेस्ट किए हुए आउट कर दिया, गेट से ही आउट कर दिया। उसमें काफ़ी कैंडिडेट्स जो है वो बड़ा अपने आप को कि हमारे साथ इनजस्टिस हुआ है। अब इनजस्टिस हुआ है तो उसके लिए क्या समाधान है? उसके लिए समाधान एक ही है, हमारी न्यायपालिका है, उसके लिए हमारे हाई कोर्ट्स हैं, वहाँ अप्रोच कर सकते हैं। हमारे संविधान में ये प्रावधान दिया है, ये हक दिया है एक भारत के नागरिक को कि यदि आपके साथ कोई अन्याय होता है तो आप किस तरीके से अप्रोच कर सकते हैं, अपने अधिकारों का संरक्षण आप कैसे कर सकते हैं। जब काफ़ी कैंडिडेट्स जो है इस तरह की शिकायत आई, हमारे जो हेल्पलाइन नंबर है उस पर भी काफ़ी मैसेज आए, हमने एडवाइस किया कि आप रिट याचिका दाखिल कर सकते हैं, इसमें माननीय उच्च न्यायालय की आप शरण में जा सकते हैं, किसी अच्छे एडवोकेट से आप कंसल्ट कीजिए। जब वीडियो बनाया उसमें सबसे बड़ा पॉइंट ये था कि ये एडवर्टीज़मेंट जब निकाला गया था तो ड्राइविंग लाइसेंस या दूसरे डॉक्यूमेंट्स हैं वो तो लास्ट में चेक होंगे, तो फिर भर्ती प्रक्रिया के दौरान नियम कैसे बदल दिए गए। जब इसको डिस्कस किया तो काफ़ी नेगेटिव कमेंट भी देखिए हमारे पास में आते हैं, यहाँ तक कि कॉल भी आते हैं हमारे पास में, ऐसे डायरेक्ट जो जो कॉल पर गाली गलौज करने वाले भी आते हैं, हॉलैंड, पोलैंड, पता नहीं कहाँ कहाँ के नंबर्स जो है इंटरनेट कॉलिंग के थ्रू भी एक से एक धमकी वाले कॉल भी आते हैं कि ये वीडियो हटा दो। अब क्या परेशानी है उनको हमें नहीं पता। देखिए यहाँ पे जो ये ITBP CONSTABLE DRIVER के काफ़ी हमारे साथियों के साथ में ये प्रॉब्लम हुई, वो चुपचाप आगे घर पे बैठ के, लेकिन कुछ हमारे साथी ऐसे भी थे जिसको कहते हैं कि असली फाइटर, जिन्होंने फाइट किया, पहले रिप्रेजेंटेशन दिया, जिसको कहते हैं दरख्वास्त दिया उन्होंने आईटीबीपी महानिदेशालय में कि मेरे साथ ये इनजस्टिस हुआ है, इसका सॉल्यूशन कीजिए, मुझे मौका दीजिए, ड्राइविंग मेरा चेक कीजिए। लेकिन उसके ऊपर कुछ नहीं हुआ तो उन्होंने अप्रोच किया, उच्च न्यायालय को अप्रोच किया। अब मैटर क्या था, पॉइंट क्या था, वो देखते हैं हम। देखिए यहाँ गेट से ही ठप्पा लगा के दे दिया, क्या अभ्यर्थी के पास दिनांक 16/3/2018 तक का जारी लाइसेंस नहीं है। यदि 18/3/2016 तक का जारी लाइसेंस नहीं है तो फॉर्म क्यों एक्सेप्ट किया, और फॉर्म एक्सेप्ट कर लिया तो एग्ज़ाम क्यों करवाया, एग्ज़ाम करवाया, फिजिकल करवाया, सब कुछ काम हो गया, उसके बाद अब लास्ट मोमेंट पे आप इसको आउट कर रहे हैं, तो ये सबसे बड़ा इनजस्टिस है। यदि इसके पास में 18/3/2018 का या 16/3/2000 जो भी डेट है आपकी वो नहीं था तो आप इसका फॉर्म ही एक्सेप्ट नहीं करते, इसका जो भी फीस था वो लौटा दिया जाता।
लेकिन वो नहीं हुआ। फीस कलेक्ट कर ली गई, फीस सरकारी खाते में जमा हो गई, सारी प्रक्रिया शुरू हो गई। उसके बाद में जब कैंडिडेट पूरी मेहनत की, उसने कोचिंग किया, ड्राइविंग क्लास भी किया, सब कुछ किया, रिटर्न में भी 75 मार्क्स मिल रहा है और ड्राइविंग में भी बंदा कहता है कि मैंने बहुत मेहनत की है मैंने और मैं पास हो सकता हूँ, लेकिन ड्राइविंग का जो नियम ऐसा लगाया वहाँ पे कि वर्दी का सपना एक पल में ही तोड़ दिया, गेट से ही आउट कर दिया, वरना बंदा बहुत अच्छे से सीख के गया था, बहुत प्रैक्टिस की थी, बहुत मेहनत की थी, आउट हो गए। आउट हो गए उसके बाद क्या होता है वो आपको दिखा देते हैं। आउट हो गए उसके बाद माननीय दिल्ली हाई कोर्ट में अप्रोच किया। माननीय दिल्ली हाई कोर्ट में रिट नंबर आपको दिखा देते हैं, ये रिट नंबर है। ये कैंडिडेट एंड अदर्स, कुछ कैंडिडेट्स ने ग्रुप में ये रिट याचिका दाखिल की थी। ये इनके एडवोकेट्स हैं। ये आईटीबीपी के जो जैग ऑफिसर होते हैं वो उपस्थित हुए, वो हैं। कोरम जो है वो सब दिखाया। ऑर्डर कब हुआ देखिए, ऑर्डर हुआ 12 अप्रैल 2021 को ऑर्डर हो गया। जो लोग ये कहते हैं कि केस में तो सालों लग जाते हैं, ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ यही है कि आप लोग उन भ्रांतियों से बाहर निकलें और अपने हक के लिए लड़ें। तो अब इसमें जिनका ऑर्डर हुआ है उनमें से कितने लोग जो हैं वो अच्छे ड्राइवर हैं और वो ड्राइविंग में पास हो जाएंगे, मैं बता रहा हूँ आपको। अब क्या होता है देखिए, अभी सब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हो रहा है, तो यहाँ पे है कि the petition has been heard by way of video conferencing, present writ petition has been filed challenging the disqualification of the petitioners on ground of not having a valid transport driving licence on or before fifteenth March 2018, कि 15 मार्च 2018 से पहले का जो ड्राइविंग लाइसेंस नहीं था उसको चैलेंज करते हुए ये रिट याचिका दाखिल की गई है। Petitioner seek direction to the respondents to consider the candidature of the petitioners and allow them to participate in the recruitment process from the stage they were denied and to restrain respondent number 2 from declaring the result of the recruitment process in question, कि इसका रिजल्ट पर भी रोक लगाई जाए। दूसरी बात, जो याचिकाकर्ताओं को जहां से रिक्रूटमेंट प्रोसेस से बाहर कर दिया गया वहां से उनको वापस शामिल किया जाए, यानी उनको उस दिन गेट से बाहर कर दिया था तो अब गेट से वापस उनकी एंट्री होगी, उसी गेट से वहां पर, वहां से वो भर्ती प्रक्रिया में वापस शामिल हो जाएंगे। अब यहाँ पे आगे और क्या कहा गया देखिए, वो बता देते हैं आपको। Learned counsel for the petitioner states that the petitioners applied for the post of constable driver in ITBP in pursuance to an advertisement dated 23rd January 2018.
He further states that all the relevant documents were uploaded by the petitioners and they were found eligible. अब उस समय देखिए डॉक्यूमेंट्स अपलोड हुए थे आपके, ड्राइविंग लाइसेंस सब अपलोड हुआ है जैसा कि इस रिट याचिका में बताया गया है। And subsequently successful clear successfully clear the physical efficiency test. Physical efficiency test हो गया, रिटर्न हो गया। He states that at the time of appearing for the documentation and physical standard test, respondent number 2, without giving any substantial reason, disqualified the petitioners by affixing the stamp on the admit cards mentioning disqualified. यानी कोई कारण नहीं बताया, सिर्फ गेट के ऊपर एक मोहर रखा हुआ था, एक रजिस्टर रखा था, उसमें एंट्री की मोहर लगा के जाइए। यानी कि बहुत जिसको कहते हैं शॉक्ड रह गए। कुछ कैंडिडेट्स ऐसे थे कि जो एक घंटे तक उनको समझ नहीं आया कि क्या करें हम। ये स्थिति हो गई काफ़ी कैंडिडेट्स की, क्योंकि बड़े अरमान देखिए, अरमान से तैयारी शुरू की थी। एक कैंडिडेट जो एम्बुलेंस चला रहा है पिछले छः सात सालों से एम्बुलेंस चला रहा है, 108 एम्बुलेंस होता है, कौन सा होता है सरकारी वाला, वो चला रहा है। बंदा कहता है कि मेरे पिताजी नहीं हैं, मैं बहुत मेहनत करके अपने परिवार को पालता हूँ सर, मैंने बड़ी मेहनत की इसके लिए, लेकिन मुझे आउट कर दिया कि मेरे पास में ये नहीं था उससे पहले का, जबकि मैं तो एम्बुलेंस चला रहा हूँ। तो जो एम्बुलेंस चला रहा है उसको आप समझ सकते हैं कैसा ड्राइवर होगा वो, कैसी कठिन परिस्थितियों में वो ड्राइव करता है। लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई, गेट से ही उनको कहा और उनको साथ में ये भी कहा कि आप चाहो तो केस कर दो। Candidate do not possess transport license issued by before 15th March 2018. He emphasizes that the petitioners were carrying valid license issued by Parivahan Seva, Ministry of Road Transport and Highways in accordance with the selection criteria mentioned in the advertisement. जो पिटिशनर के एडवोकेट हैं उन्होंने इस बात पे जोर दिया कि इनके पास में परिवहन विभाग का जारी लाइसेंस है इनके पास में, जो कि गाड़ी चलाने के लिए ये योग्यता रखते हैं। Learned counsel for the petitioners relies on the judgment of the Supreme Court. अब ये देखिए, इसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला है कि Mukund Devgam versus Oriental Insurance Company Limited, ये कब का फैसला है? 2017 का है। और ये फैसला जो है इसका भी आधार लिया गया कि wherein it has been held that if a driver is holding a licence to drive a light motor vehicle he can drive transport vehicle of such a class class without any endorsement. यानी इस फैसले में मुकुंद देवगम का जो फैसला है उसमें भी ये माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये बात कही है। अब इशू नोटिस हो गया। अब इशू नोटिस किसने एक्सेप्ट किया कि मिस्टर संजय डेप्यूटी जैक जो हैं आईटीबीपी के ऑफिसर हैं, जो वहाँ पे एक्सेप्ट किया उन्होंने notice. He prays that the present writ petition be disposed of within a direction with a direction to the respondent to decide the petitioner's representation dated fifth March two thousand twenty first. यानी ये कैंडिडेट जो हैं इन्होंने 5 मार्च 2021 को इन्होंने आईटीबीपी को दरख्वास्त दिया था, रिप्रेजेंटेशन दिया था, लिखित जिसको कहते हैं, लिखित एप्लीकेशन रिप्रेजेंटेशन किया।
अब इसके लिए उन्होंने कहा कि विद इन टू वीक्स, दो सप्ताह का समय दे दिया जाए और इनकी जो रिप्रेजेंटेशन है उसको, उसका रिप्लाई करने का हमें समय दे दिया जाए आईटीबीपी को। He however candidly states that the last date of for holding skill test is seventeenth April. सत्रह अप्रैल 2021 को लास्ट है trial test. Keeping in view the aforesaid, this court directs the respondent number two. यहाँ पर रेस्पोंडेंट नंबर टू कौन है? आईटीबीपी महानिदेशक हैं। Without prejudice to its rights and contentions to allow the petitioners to participate in the skill test. ये देखिए, जो, जो लोग, काफ़ी लोग क्या है कि जानकारी नहीं होती और बड़ा भद्दे कमेंट करते हैं कि आईटीबीपी किसी कोर्ट को नहीं मानती। हमारे पास ऐसे भी मैसेज आते हैं कि आईटीबीपी किसी कोर्ट को नहीं मानती। देखिए, ऐसा नहीं कहना चाहिए। ये जो कहना है ये <clears throat> कोर्ट की अवमानना हो सकती है। ये ऐसा, ऐसे कमेंट जो होते हैं उनको पता नहीं होता, स्टूडेंट्स हैं वो, हम भी उनको देखिए ये सब <clears throat> उन, उनके साथ जिद बहस हम नहीं करते हैं कभी। जो ठीक है मैसेज किया कोई बात नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कि कोई नहीं माने। ये हमारी न्यायपालिका, हमारा संविधान है, इसको मानना ही पड़ेगा। ये नहीं मानने वाली कोई बात नहीं है यहाँ पे। The respondent number two shall also dispose the representation filed by the petitioner dated fifth March. पाँच मार्च को जो दरख्वास्त दिया था उसको भी, उसको डिस्पोज करने के लिए कह दिया गया है। उसमें रीज़न बताया जाएगा विद इन टू वीक्स, दो सप्ताह के अंदर, by way of a reasoned order. अब however the result of the recruitment process shall not be declared till the petitioner's representation dated fifth March two thousand twenty first is disposed of by way of a reasoned order. यानी कि पाँच मार्च दो हज़ार इक्कीस की जो रिप्रेजेंटेशन है उसका जब तक जवाब नहीं दिया जाएगा तब तक कैंडिडेट्स जो हैं ये सॉरी इस प्रक्रिया का जो पूरा रिजल्ट है वो नहीं डिक्लेयर किया जाए। Accordingly the writ petition, the present writ petition and application stand disposed of. The order be uploaded on the website forthwith. Copy of the order be also forwarded to the learned counsel through email. हो गया फैसला, ऑर्डर हो गया है। माननीय दिल्ली उच्च न्यायालय का ये फैसला बहुत ही शानदार फैसला है और हमारे उन साथियों के लिए जिनको ये लगा था एक पल में कि मेरा सपना टूट गया, मैं बहुत अच्छा ड्राइवर हूँ, मैंने रिटर्न के लिए भी बहुत अच्छी मेहनत की थी और मैं पिछले पाँच साल से सात साल से मैं गाड़ी चलाता हूँ, मेरे घर में मेरे अलावा कोई दूसरा नहीं है कमाने वाला और इस भर्ती में मेरे बहुत अरमान थे, मैं ओवर एज भी हो चुका हूँ, मैं जीडी में नहीं जा सकता। तो उनके लिए एक उम्मीद की किरण देखिए यहाँ पर आती है। तो कभी भी दोस्तों हताश और निराश नहीं होना चाहिए और उम्मीद जो है वो हर जगह आपको रखनी चाहिए। और जितने प्रकार के देखिए हमारे जो रेमेडीज़ हैं, हमारे उपचार हैं, चाहे वो हमारे संवैधानिक उपचार हैं, चाहे वो हमारी खुद की तैयारी है, चाहे हमारा खुद का हौसला है, हर चीज़ जो है वो पॉजिटिव रखनी है आपको। तो अब रुकना नहीं, अब थमना नहीं, अब ठानना है, वर्दी को हर हाल में पाना है। जय हिंद।